हेलो भाई लोग, कैसे हो? मैं हूं आकाश, आप देख रहे हो मेरा चैनल Post Graduate Gamer। दोस्तों आज हम बात करेंगे थर्टी थाउजेंड के अंदर टॉप टेन गेमिंग फ़ोन के बारे में, ठीक है। तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और एक बात भाई लोग, प्लीज़ यार वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना। तो चलो यार स्टार्ट करते हैं। तीन फ़ोन ऐसा है जो कि अराउंड थर्टी थाउजेंड में तो मिल जाता है, लेकिन भाई उसमें जो प्रो लेवल की गेमिंग होता है वो नहीं होता, ठीक है। प्रोसेसर अच्छा है, फ़ोन एकदम सब कुछ ठीक है, लेकिन जो एक गेमर चाहता है उसमें नहीं है। तो पहला है realme 12 pro plus, ठीक है। इसका प्राइस भी मान सकते हो ट्वेंटी सेवन या ट्वेंटी एट थाउजेंड में, ठीक है, इधर उधर होता रहता है। इसमें सेवन जेन थ्री है, लेकिन इतना ऑप्टिमाइज नहीं है गेम के लिए। मेरा एक दोस्त लिया है, उन्होंने भाई बोला भाई इतना स्मूथ यार गेम प्ले नहीं होता, चल जाता है मीडियम सेटिंग पे आराम से छोटा मोटा गेम चल जाता है, लेकिन अगर दो तीन घंटे या चार घंटे खेलूँ भाई उसके बाद भाई फ़ोन थोड़ा बहुत हीट होता है और थोड़ा बहुत लैग भी करता है। तो इतना स्मूथ गेम प्ले भाई इसमें नहीं है। दूसरा हमारा आता है मोटो का एज फिफ्टी प्रो, ठीक है, ये भी थर्टी के या थर्टी वन ऐसा कुछ आता है। कर्व डिस्प्ले, फ़ोन सब कुछ एकदम स्लिम है, देखने भाई बहुत ही कूल है, लेकिन भाई इसमें भी सेम प्रॉब्लम, गेमिंग के लिए भाई इतना ऑप्टिमाइज नहीं है। बाकी सब कुछ ठीक है, अगर आप थोड़ा बहुत गेमिंग करते हो तो भाई आराम से ले सकते हो, कोई आपको परेशानी नहीं होगा, ठीक। अगर आपको परफेक्ट गेमिंग फ़ोन चाहिए तो भाई वीडियो को पूरा देखो, मैं लास्ट में बताऊंगा टॉप थ्री गेमिंग फ़ोन। हमारा तीन नंबर पे आता है यहाँ पे मोटो का ही एज फिफ्टी फ्यूज़न, ये भी भाई ट्वेंटी फोर या ट्वेंटी थ्री ऐसा कुछ प्राइस में आता है, ठीक है। फ़ोन देखने में बहुत ही हैंडी है, स्लिम है, कर्व डिस्प्ले है, इसमें भी आप एवरेज गेमिंग कर सकते हो, ठीक है। ये बजट फ़ोन बोल सकते हो, गेमिंग फ़ोन नहीं बोल सकते। तो ये तो गया भाई पहला तीन फ़ोन। अब दोस्तों आता है टॉप जो हमारा सात फ़ोन है, ठीक है। पहला आता है दोस्तों वन प्लस का नॉर्ड सी फोर, इसका प्राइस अराउंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है, ठीक है। देखने में भी अच्छा है भाई, इसमें आप कोई भी गेम सिक्सटी एफ पी एस पे आराम से खेल सकते हो। सात घंटे आपको लगातार बैटरी बैकअप मिलेगा अगर आप कंटिन्यूअस गेम खेलते हो, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। इसमें भी आपको सेवन जेन थ्री जो स्नैपड्रैगन का लेटेस्ट वाला प्रोसेसर है, नया वाला, वो आपको मिल जाता है। कैमरा भी अच्छा है, फास्ट चार्जिंग है, साढ़े पाँच हज़ार का बैटरी बैकअप है। तो ये फ़ोन आपको एक बार ज़रूर देखना चाहिए। दूसरा नंबर पे आता है हमारा इन्फिनिक्स का जी टी ट्वेंटी प्रो। ये भी भाई बहुत ही खतरनाक एकदम फ़ोन अभी के टाइम पे मार्केट पे है। इसका प्राइस भी अराउंड ट्वेंटी फाइव या ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड के अंदर आप बोल सकते हो। आप bgmi स्मूथ पे नाइन्टी एफ पी एस पर खेल सकते हो, C O D one twenty F P S पर खेल सकते हो। मीडियाटेक का eight two zero zero processor है जो कि भाई एकदम ठीक ठाक है, अराउंड दस लाख के करीब अंततः स्कोर आ जाता है। बैटरी बैकअप यहाँ पे आपको थोड़ा कम मिलेगा और आप कंटिन्यूअस गेमिंग करते हो तो अराउंड साढ़े पाँच घंटे या छः घंटे तक आप बैटरी बैकअप मिलेगा, ठीक है। लेकिन भाई फ़ोन बहुत ही अच्छा है भाई, गेमिंग के लिए बोल सकते हो एकदम परफेक्ट। तीसरा नंबर पे आता है हमारा वन प्लस का नॉर्ड थ्री। ये भी भाई बहुत ही अच्छा गेमिंग फ़ोन है अभी के टाइम पे, और बजट फ़ोन भी बोल सकते हो, क्योंकि इसका जो प्राइस है कुछ महीने पहले थर्टी थ्री या थर्टी फोर थाउजेंड था, अभी के टाइम पे ट्वेंटी वन या ट्वेंटी थाउजेंड बोल सकते हो। एंटुटू स्कोर आप मान सकते हो बारह लाख के प्लस है, ठीक है। तो आप आराम से यहाँ पे सिक्सटी एफ पी एस पे कोई भी गेम खेल सकते हो। अराउंड साढ़े सात घंटे के ऊपर आपको screen on time battery backup मिलेगा ओनली गेमिंग करते टाइम, और कोई लैग वगैरह कोई झंझट वगैरह कुछ नहीं होगा। क्योंकि अभी के टाइम पे अगर आपका बजट कम है तो भाई ये वाला फ़ोन आप ले सकते हो, क्योंकि इसका प्राइस बहुत ही कम हो चुका है और इसका जो ख़तरनाक वाला प्रोसेसर है भाई एकदम मक्खन जैसा भाई कोई भी गेम को आराम से हैंडल कर लेगा। हमारा चौथा नंबर पे आता है iQOO का neo 7 pro। ये एक साल का पुराना फ़ोन है, लेकिन भाई बहुत ही ऑप्टिमाइज है एंड स्टेबल है। इसका एंटुटू स्कोर तेरह लाख है, ठीक है। आप छः घंटा एकदम आराम से गेमिंग कर सकते हो, स्मूथ पे 90 एफ पी एस पे खेल सकते हो, C O D one twenty F P S पर खेल सकते हो, एकदम स्टेबल परफॉर्मेंस मिलेगा। तो ये वाला फ़ोन को भी आप एक बार ज़रूर देखना। ये एक साल का पुराना है, लेकिन अभी के टाइम पे यार इसका जो प्राइस है थोड़ा कम हो चुका है, लेकिन भाई परफॉर्मेंस एकदम तगड़ा वाला देता है। नंबर फाइव पे आता है रियलमी का जी टी सिक्सटी। ये भी एक अच्छा गेमिंग फ़ोन है अभी के टाइम पे। इसका भी एंटुटू स्कोर अराउंड तेरह या चौदह लाख बोल सकते हो। स्नैपड्रैगन का सेवन जेन थ्री प्रोसेसर है, ऑप्टिमाइज है और यहाँ पे कोई भी गेम को आप आराम से हैंडल कर लेता है। इसमें भी आप स्मूथ पे सिक्सटी एफ पी एस खेल सकते हो, नाइन्टी एफ पी एस तो नहीं खेल सकते, लेकिन भाई गेम कोई लैग वगैरह नहीं करेगा, एकदम मक्खन जैसा गेम चलेगा। तो ये वाला फ़ोन का भी ज़रूर देख सकते हो। पोको का एक्स सिक्स प्रो को जो मॉडल होता है भाई ये गेमिंग के लिए माना जाता है। इसका जो प्राइस है अराउंड ट्वेंटी फोर या ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के करीब बोल सकते हो। नाइन्टी एफ पी एस पर आप गेमिंग कर सकते हो, सिक्सटी एफ पी एस अगर करोगे तो स्मूथ गेम प्ले चलेगा एकदम, ठीक है। साढ़े पाँच घंटे एकदम गेमिंग ऑन टाइम आपको मिल जाएगा, मतलब साढ़े पाँच घंटे लगातार आप गेमिंग कर सकते हो। और एक अच्छा बात यहाँ पे आपको मीडियाटेक का एट थ्री ज़ीरो ज़ीरो अल्ट्रा जो लेटेस्ट वाला प्रोसेसर है वो भाई देखने के लिए मिल जाता है, जिसका एंटुटू स्कोर अराउंड चौदह लाख आप बोल सकते हो। तो भाई इस प्राइस रेंज के भाई चौदह लाख एंटुटू स्कोर भाई बहुत ही तगड़ा वाला परफॉर्मेंस आपको दिला देगा। हमारा पहला नंबर पे आता है टॉप जो गेमिंग फ़ोन है वो भी बजट में, उसका नाम है पोको का एफ सिक्स। ये भाई बेस्ट गेमिंग फ़ोन है अभी के टाइम पे, ठीक है। अराउंड थर्टी थाउजेंड के करीब अगर आपका बजट है तो भाई ये वाला फ़ोन का आप एक ज़रूर देखना। इसका भी एंटुटू स्कोर अराउंड चौदह लाख या चौदह लाख प्लस बोल सकते हो। Eight gen three processor use हुआ है भाई, एमोलेड डिस्प्ले है, ठीक है, कैमरा भी अच्छा है, स्टेबलाइजेशन है, सिक्सटी एफ पी एस पर आराम से आप गेमिंग कर सकते हो, सब कुछ फ़ोन का अच्छा है। तो यही भाई टॉप टेन फ़ोन मुझको लगा भाई जो अभी के टाइम पे भाई गेमिंग फ़ोन है, बेस्ट गेमिंग फ़ोन है। अगर कोई फ़ोन यहाँ पे मैं मिस कर दिया भाई तो कमेंट में आप बोल सकते हो। तो चलो यार मिलते किसी और वीडियो पे, अगर कोई क्वेरी है तो भाई कमेंट में पूछ सकते हो। तो चलो यार बाय बाय।